दोस्तों नमस्कार, मैं जगन्नाथ गौतम, Desh Rojana यूट्यूब मंच पर आपका स्वागत है। दोस्तों ये तो आपको पता है कि किस तरीके से कांग्रेस जीतते जीतते हार गई और भाजपा हारते हारते जीत गई। जहां कई सीटों पर कांग्रेस अपने विद्रोही उम्मीदवारों के चलते हारी, तो भाजपा भी इससे अछूती नहीं रही। और यदि मैं उदाहरण के लिए बताऊं तो पृथला एक ऐसा जबरदस्त उदाहरण है जहां एक भाजपाई ने ही भाजपा उम्मीदवार tek chand sharma को हराया। अब आप कहेंगे भाजपाई ने कैसे हराया, वहां तो कांग्रेसी उम्मीदवार रघुवीर तेवतिया जीता है। नहीं दोस्तों, हकीकत ये नहीं है कि वहां रघुवीर तेवतिया जीते हैं, हकीकत तो ये है कि भाजपा उम्मीदवार tek chand sharma को भाजपा नेता nayan pal rawat ने ही हराया। वो भाजपा के विद्रोही उम्मीदवार थे। nayan pal rawat भाजपा का टिकट हर हाल में पृथला से चाहते थे और उन्होंने शुरू में ही भाजपा हाईकमान को चेता दिया था कि यदि मुझे टिकट नहीं दिया तो मुझे कोई उलाहना मत देना, मैं चुनाव अवश्य लड़ूंगा लड़ूंगा लड़ूंगा, भाजपा हाईकमान मुझे टिकट दे या ना दे। और वैसे भी भाजपा में टिकट के लिए ये दो ही उम्मीदवार tek chand sharma और nayan pal rawat, इन दोनों में ही घमासान चल रहा था और उसका कारण कोई भी समझो, लेकिन टिकट जो है मिली tek chand sharma को। nayan pal rawat आप जानते हैं कि राजपूत बिरादरी से हैं और साथ वाली सीट जो बल्लभगढ़ वाली सीट है वहां से भी जो शारदा राठौर रा, राजपूत परिवार से हैं, राजपूत समुदाय से हैं, दोनों ही जगह भाजपा ने राजपूत उम्मीदवारों का टिकट काटा। लोगों को ये भी बात अखर रही थी कि दोनों बगल बगल की सीटों पर ब्राह्मण समुदाय के उम्मीदवारों को ही टिकट क्यों दिया गया। बल्लभगढ़ सीट पर मूलचंद शर्मा को टिकट मिला तो साथ लगती पृथला सीट पर tek chand sharma को टिकट दिया, और जबकि राजपूत समुदाय का ये मानना था कि ये राजपूत समुदाय के साथ गैर इंसाफी है कि दोनों सीटों पर जहां पर अच्छी खासी तादाद राजपूतों की है, उसके बावजूद राजपूत राजपूत समुदाय की अनदेखी की गई। और इसी बात से नाराज होकर राजपूत समुदाय ने अपने उम्मीदवार के रूप में nayan pal rawat को चुना और वो भाजपा के अधिकृत उम्मीदवार tek chand sharma के सामने चुनाव लड़े। तो जैसा कि मैंने शुरू में कहा कि वहाँ से जीते तो रघुवीर तेवतिया जाट समुदाय के, और उनको सत्तर हज़ार दो सौ बासठ वोट मिले, यानी बयालीस प्रतिशत, और tek chand sharma को उनचास हज़ार सात सौ इक्कीस वोट मिले, उनका प्रतिशत उनतीस दशमलव सात प्रतिशत रहा। और हार का अंतर, मैं इस बात पर जोर देना चाहूँगा, हमारे दर्शक ध्यान से सुने और नोट करें कि हार का अंतर बीस हज़ार पाँच सौ इकतालीस वोट था और nayan pal rawat को बीस हज़ार तेईस बाईस हज़ार तेईस वोट मिले थे। यानी यदि nayan pal rawat जो भाजपा के ही नेता थे चुनाव में ना खड़े होते विद्रोही उम्मीदवार के रूप में, तो tek chand sharma की जीत पृथला से तय थी। यानी कि घर के ही चिराग ने आग लगा दी भाजपा उम्मीदवार की उम्मीदों पर। तो दोस्तों, कई बार जाने अनजाने, चाहे वो भाजपा हाईकमान हो चाहे कांग्रेस हाईकमान हो, गलत फैसले हो जाते हैं। लेकिन जो फरीदाबाद जिले की छह सीटें थीं, छह की छह में से भाजपा पांच सीट पांचों सीटों पर जीती और भाजपा उम्मीदवार के विद्रोह करने से पृथला सीट हार गई। हालांकि ऐसी स्थिति एन I T सीट पर भी थी, वहां पर भी भाजपा ने एक ऐसे उम्मीदवार को टिकट दिया था जिसकी कोई बहुत ज़्यादा पहचान नहीं थी, लेकिन वहाँ पर भी सतीश फागना को अधिकृत रूप से उम्मीदवार बनाया गया और वहाँ पर जो कांग्रेस की टिकट के दावेदार थे नगेंद्र भड़ाना, उन्होंने विद्रोह कर दिया और वो इनेलो भाजपा की टिकट पर लड़े। उनको भी अच्छे खासे वोट पड़े, लेकिन यहाँ पर भाजपा का साथ किस्मत ने दिया और नगेंद्र भड़ाना भाजपा उम्मीदवार सतीश फागना की हार का कारण नहीं बन सके और सतीश फागना ने अच्छे खासे अंतर से कांग्रेस के उम्मीदवार नीरज शर्मा को हराने में कामयाबी हासिल की। तो ये हम इस सीट पर ये कह सकते हैं कि सतीश फागना का किस्मत ने साथ दिया और वो भाजपा के विद्रोही उम्मीदवार के होते हुए और कांग्रेस के सिटिंग एम एल ए के होते हुए भी उन्होंने जीत का परचम लहराया। इस बात के लिए सतीश फागना को बधाई दी जा सकती है। तो दोस्तों, ऐसे बहुत सारे कारण हो जाते हैं, हर सीट पर अलग अलग कारण होते हैं जीत के हार के कारण। लेकिन यदि कांग्रेस मतलब किसी भी पार्टी का हाईकमान पहले से ही बारीकी से इन बातों का अध्ययन कर ले और निष्पक्ष रूप से टिकट दे तो शायद पार्टियों को ऐसी सीटों पर हार का सामना ना करना पड़े। तो मुख्य मुद्दा हमारा जो था पृथला सीट थी कि पृथला सीट पर को एक भाजपा ही नहीं भाजपा उम्मीदवार को हराने का काम किया। तो दोस्तों, देखते रहिए Desh Rojana. कल फिर मिलते हैं किसी नए मुद्दे पर नए एपिसोड में।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें।